हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? एक और नई हेल्थी रेसिपी के साथ आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके साथ ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जो हेल्थी तो है ही, साथ में खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और ये देखिए, ऊपर से ये जितने क्रिस्पी है, अंदर से ये उतने ही ज़्यादा सॉफ्ट है। चलिए तो प्रोटीन से भरपूर रेसिपी बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए हमने यहाँ पर एक कप सोया चंक लिए हैं। इनको दो घंटे के लिए हमने पानी में भिगो दिया था। अच्छे से इसे निचोड़ कर दो से तीन बार हम धुल लेंगे। अगर आपके पास समय कम हो तो आप गुनगुने पानी में इसे पंद्रह मिनट के लिए भिगो दीजिए। ये बहुत ही अच्छे से फूल जाएँगे और सॉफ्ट हो जाएँगे। फिर आप इनको धुल लीजिए। इन्हें दो तीन बार हमने धुल लिया है साफ पानी से। पानी इनका निकाल दिया है और इन्हें अब हम डाल देंगे प्रेशर कुकर में। ये आधा कप चने की दाल है, इसको भी हमने दो घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। ये भी अच्छे से फूल चुकी है, इसको भी हम डाल देंगे। साथ में डाल देंगे दो तेज पत्ता, आधा इंच ये अदरक का टुकड़ा है और ये है दस बारह लहसुन की कलियाँ। लहसुन की कलियाँ हमने ज़्यादा डाली है क्योंकि लहसुन का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है इसमें। साथ में डालेंगे दो हरी इलायची। यहाँ पर थोड़ा सा हमने पानी डाल दिया है, तीन से चार चम्मच पानी, ज़्यादा पानी हमने नहीं डाला है। प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर दो सीटी आने तक इसे हम कुक कर लेंगे। ठंडा हो गया है, अब हम इसे खोल कर देखते हैं और ये देखिए दोनों चीज़ें बहुत अच्छे से गल चुकी है। चने की दाल भी बहुत ही ज़्यादा ये देखिए सॉफ्ट हो गई है, पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं बचा है। उबालते समय आधा चम्मच इसमें हमने हल्दी भी डाल दी थी। अब एक लेंगे मिक्सी का जार, उसमें हम चना और सोया चंक को डाल देंगे और इनको पीस लेंगे। पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं करेंगे। मिक्सी को ऑन ऑफ करते हुए इसको हम पीस लेते हैं और ये देखिए दो बार में हमने इसे पीस दिया था, बिल्कुल अच्छे से ये पिस चुका है। ज़्यादा बारीक इसको हमने नहीं पीसा है। चने की दाल के छोटे-छोटे से कण इसमें दिख रहे हैं और इसको देखिए इस तरह से जब हम वाइंड कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छे से बाइंड हो रहा है, अच्छे से ये शेप ले रहा है। अब इसमें हमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि आपका ये मिश्रण थोड़ा गीला हो गया हो तो आप इसमें ब्रेड क्रम्स डाल सकते हैं, पर हम इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि हमारा ये बिल्कुल सही बना है। अब इसमें डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्च, एक प्याज जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है, साथ में डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। अब इसमें हमने एक चम्मच डाल दिया है धनिया पाउडर, चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और चौथाई चम्मच लाल मिर्च हमने डाल दी है क्योंकि हमने यहाँ पर हरी मिर्च का भी यूज़ किया है। नमक डालेंगे, नमक आप स्वाद के अनुसार डालिए और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा मसालों का हम इसमें यूज़ नहीं कर रहे हैं क्योंकि हम इसे बहुत ही ज़्यादा हेल्थी बना रहे हैं।
अगर आप चटपटा खाते हैं तो आप इसमें चाट मसाला यूज़ कर सकते हैं, नींबू का रस डाल सकते हैं, इससे ये और भी ज़्यादा चटपटा और टेस्टी बनेगा। चलिए तो सभी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसकी छोटी छोटी आलू की टिक्की जैसे शेप दे देंगे। अच्छे से हथेलियों से इसे चिकना करेंगे और हल्का सा इसे दबा देंगे और ये देखिए टिक्की बनकर तैयार हो गई। आप इसे कबाब या कटलेट कुछ भी कह सकते हैं। इसी तरह से सभी को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। ये हाथों में बिल्कुल भी नहीं चिपकते हैं और बहुत आसानी से ये बन भी जाते हैं। अब इधर हमने एक पैन में तेल गरम होने के लिए रख दिया है। जब तेल खूब तेज़ गरम हो तब आप इसमें एक एक कबाब को डालते जाइए। आप इन्हें हाई फ्लेम पर ही फ्राई करिएगा और आपका तेल भी तेज़ गरम होना चाहिए। अगर आपका तेल ठंडा होगा तो ये फटकर बिखर जाएंगी। एक साइड से हल्का गोल्डन कलर हम इस पर आने देंगे और जब एक साइड से कलर आ जाएगा तब हम इन्हें पलटकर दूसरी साइड से फ्राई करेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया गोल्डन कलर आ चुका है। एक एक कर सबको हम इसी तरह से पलट देंगे और दूसरे साइड से भी इन्हें हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। एक साइड से फ्राई हो चुके हैं, पलट कर देखते हैं ये दूसरी साइड से अच्छे से फ्राई हुए हैं या नहीं। और ये देखिए कितने बढ़िया कलर दूसरी साइड से, से भी इन पर आ चुका है। गैस की फ्लेम हमने हाई रखी है और तेल भी हमारा तेज़ गरम है। दोनों साइड से ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इनको हम निकाल लेंगे और बाकी के बचे हुए भी कबाब हम बिल्कुल इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया हमारे सोयाबीन के कबाब बनकर तैयार हो गए हैं। आप इसे ब्रेकफास्ट में बच्चों को दे सकते हैं। छोटे से बड़े सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। धनिया की चटनी के साथ हमने इसे सर्व किया है। ऊपर से ये जितने क्रिस्पी हैं, अंदर से ये उतने ही ज़्यादा सॉफ्ट भी हैं। कम मसाले और कम तेल में बनकर ये तैयार हो जाते हैं। एक हम आपको तोड़कर दिखाते हैं। ये देखिए अंदर से ये कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और इनका टेस्ट बिल्कुल नॉनवेज के कबाब जैसा होता है। तो प्रोटीन से भरपूर आज की हमारी हेल्थी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और एक बार अपने घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और यदि आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छी लगती हो तो उन्हें लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जल्दी एक और नई हेल्थी रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। Thank you.